तो भाई लोग आप सबको पता है जो न्यूजीलैंड की आधी टीम है वो गई है पाकिस्तान के दौरे पर, आधी टीम न्यूजीलैंड की वो खेल रही है आईपीएल। किसी ने सोचा होगा कि जो न्यूजीलैंड की आधी टीम है वो पाकिस्तान को उनके घर में ही पीट देगी, हरा देगी। जी हाँ दोस्तों, अभी तक तीन टी ट्वेंटी मैच खेले गए पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच में। जो पहला मैच होता है उसको कौन जीतता है पता है? रैन, बारिश। बारिश आती है, मैच जीत के चला जाती है, ना पाकिस्तान जीतता है ना न्यूजीलैंड। दूसरे मैच में जैसा सबको उम्मीद थी वैसा हुआ, पाकिस्तान मैच को अपने नाम पर कर लेती एक तरफा। लेकिन तीसरे मैच में फिर बारी थी आधी अधूरी न्यूजीलैंड टीम की जो मैच अपने नाम पर कर लेती है। अब बोलोगे कि भैया आधी अधूरी टीम क्यों कह रहे हो, क्योंकि भैया जो मेन टीम है वो तो आईपीएल खेल रही, चाहे केन विलियमसन की बात कर लो, रचिन रविंद्रा की बात कर लो, लॉकी फर्ग्यूसन की बात कर लो, ग्लेन फिलिप्स की बात कर लो, और भी नाम याद नहीं आ रहा है मेरे को, वो तो यहाँ पे है। बाकी जो बची टीम है उनको भेज दिया पाकिस्तान के दौरे पे। तो भैया अब चौथे टी ट्वेंटी मैच की बारी है, तो इस मैच को कौन सी टीम करेगी अपने नाम? क्या पाकिस्तान अपने घर में वापसी कर पाएगा या न्यूजीलैंड बोलेगा अच्छा इतना आसान है, हम आधे जरूर हैं लेकिन हौसला अपना बुलंद है, जबरदस्त तरीके से खेल रहे हैं, मैचेस जीतेंगे। और अगर हम इन दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें तो भैया अभी तक 40 मैच खेले गए, जिसमें से 22 22 मैच पाकिस्तान जीता, 18 मैच जीता न्यूजीलैंड। तो अगर हम यहाँ पे देखें चार मैच पाकिस्तान जीता ज्यादा जरूर है, लेकिन कहीं ना कहीं मामला बराबरी का, क्योंकि इन पाकिस्तान पाकिस्तान की सरजमी पे इनके बीच में छह मैच खेला गया, तीन पाकिस्तान जीता, तीन न्यूजीलैंड जीता, यानी न्यूजीलैंड पाकिस्तान के घर में बराबर की टक्कर देता है। अगर पाकिस्तान एक मैच जीतता है तो अगला चाटा किसका आता है? न्यूजीलैंड का, पाकिस्तान को हराने के लिए। लास्ट फाइव मुकाबले की बात कर लो तो पाकिस्तान ने दो जीता, न्यूजीलैंड ने तीन, तो लास्ट के पांच के भी मुकाबलों में मामला बराबरी का है, बस एक मैच न्यूजीलैंड जीता है। तो कहने का मतलब यह है जब पाकिस्तान न्यूजीलैंड आमने सामने होती है तो जो लड़ाई होती है ना, कभी भी एक तरफा नहीं होती, बराबर का मुकाबला होता है, फिर टीम कैसी भी हो, चाहे पाकिस्तान की या फिर न्यूजीलैंड की। तो आज के मैच में क्या होगा, चलो एनालिसिस करके पता लगाते हैं। बस उससे पहले ना भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को कर दो लाइक, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए मेहनत करता हूं तो अपने भाई का इतना तो सपोर्ट बनता है ना। सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना अगर अभी तक का ना किया हो, और साथ में चाहे तो भाई का टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि टेलीग्राम पे जैसी मैं अपडेट देता हूं ना कहीं आपको और ना मिलेगी। जिस टीम को मैं बोलता हूं मैच जीतेगी वही टीम मैच जीत जाती है, जिस ओवर में बोलता हूं विकेट जाएगा उसी ओवर में तो विकेट जाता है। पाँच दस पंद्रह बीस ओवर में जितने रन बोलता हूँ उतने ही रन बनते हैं, फिर चाहे न्यूजीलैंड वर्सेज पाकिस्तान का मैच हो या फिर आईपीएल का मैच हो। अगर आपको यकीन नहीं है तो आप एक काम करो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पे टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहां पे भी लिंक मिल जाएगी। AFSHA Production HOUSE के नाम पे भाई का टेलीग्राम है। जो आज का मैच है पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड, इसमें मेरी अपडेट देखना, क्या मैं जिस टीम को बोलता हूँ वो टीम मैच जीत पाती है कि नहीं जीत पाती, जिस ओवर में बोलता हूँ विकेट जाएगा उस ओवर में विकेट जाता है कि नहीं जाता, पाँच दस पंद्रह ओवर में जितने रन बोलता हूँ उतने रन बनते हैं कि नहीं बनते। अगर मेरी अपडेट बिल्कुल सही होती है तो टेलीग्राम पर बन जाना, टिक जाना, जम जाना। अगर नहीं होती वैसे अपडेट तो वापस आ जाना, आने जाने का कोई पैसा थोड़ी ना लगेगा। बाकी अगर हम इस मैच की बात करते हैं, ये जो मैच है थर्सडे 25 अप्रैल इंडिया टाइम अनुसार 8 पीएम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। ये जो मैच है गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में खेला जाएगा। इस मैदान पे अभी तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के 20 मैच खेले गए, कितने? 20, जिसमें से 12 मैच में टारगेट डिफेंड, 8 मैच में टारगेट चेज। अगर हम यहां पर देखें तो चेज और डिफेंड की जो कहानी है वो बराबर की है, बस एक दो मैच में डिफेंड ज़्यादा हुआ। इसका मतलब यह है यहाँ का जो पिच है बदलता बदलता नहीं है, चाहे पहले बैटिंग कर लो या फिर बाद में बैटिंग करो। जो एवरेज स्कोर है फर्स्ट इनिंग का 176, 176 रन, मतलब ठीक ठाक यहाँ पे रन बनते हैं, तभी थोड़ा सा चेज करना मुश्किल होता है। टारगेट चेज की बात करें 168, 168 के नीचे स्कोर बनेगा, 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकते हैं। टारगेट डिफेंड की बात करें 184, एक सौ चौरासी प्लस स्कोर बनेगा, 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकते हैं। 168 से 184 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना मामला बराबरी का है, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ का जो सरफेस है ना वो हार्ड सरफेस है। जब हार्ड सरफेस होता है तो क्या होता है, न्यू बॉल से तेज गेंदबाजों को थोड़ा बहुत तो स्विंग मिलता ही मिलता है शुरू के 3-4 ओवर। तो भैया शुरू के 3-4 ओवर बल्लेबाजी करना मुश्किल होता है, क्योंकि जो तेज गेंदबाज है जो उनकी बॉल होती है वो हवा में हरकत करती है, स्विंग करती है। लेकिन जैसे मैच आगे बढ़ता है बॉल की शाइनिंग खत्म होती है, जो बॉल होता है ना बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आता है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है वो बैटिंग कंडीशन है। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो फिफ्टी मीटर से सेवेंटी मीटर की, मतलब ठीक ठाक बाउंड्री, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो चौके छक्के भी ठीक ठाक लगते हैं, इसलिए यहाँ पे अक्सर आपको जो मैच होता है मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलते हैं। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 48 से 53 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 170 से 185 के बीच में देखने को मिल सकता है। अगर इस मैदान पे दोनों टीमों के परफॉर्मेंस की बात करें तो पाकिस्तान ने 20 बीस मैच खेला, 12 मैच जीता, 8 मैच हारा, यानी अपने ही घर में पाकिस्तान जबरदस्त परफॉर्मेंस ना कर पाया, क्योंकि 20 में से 12 जीता, 8 हारा। न्यूजीलैंडियों की बात करें तो 3 मैच खेला, दो हारा, एक जीता। और ये जो तीनों मैच थे किससे खेले? पाकिस्तान से खेले। तो कहीं ना कहीं न्यूजीलैंड यहाँ पे दो मैच हारने के बाद एक मैच जीता है, तो आज चौथा मैच खेलेगा। तो इस चौथे मैच में पाकिस्तान के सामने न्यूजीलैंड क्या कर पाएगा अपनी आधी अधूरी टीम के साथ, चलो एनालिसिस करके पता लगाते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर टीम पाकिस्तान की। और अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो मैं भी एक दो चेंज हो सकते हैं। पहला मोहम्मद रिजवान, पिछले मैच में थोड़ा सा इंजरी हुई थी तो मैं भी ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते क्योंकि वर्ल्ड कप एक महीने बाद है, तो फखर जमान उनकी जगह पर खेल सकते हैं। दूसरे चेंज की बात करें तो अब्बास अफरीदी की जगह पे मोहम्मद आमिर की वापसी हो सकती है या फिर इमाद वसीम को कहीं से घुसाया जा सकता है। बाकी की जो टीम है वो सेम रहने वाली है। अगर हम यहाँ पे बाबर आजम की बात करें तो भैया देखो जो रन बना रहे हैं बहुत अच्छा, दो मैचों में रन नहीं बना पाए, एक मैच में बनाए थे सैंतीस अड़तीस रन, लेकिन थोड़ा सा स्ट्राइक रेट का मसला था। सेम अयूब ये भी एक मैच में फ्लॉप हो गए, एक मैच में तीस रन की पारी खेली थी तो ठीक ठाक थी, बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी।
रिजवान की बात करें तो रिजवान ने पहले मैच में जबरदस्त बल्लेबाजी करी थी, दूसरे मैच में इंजरी की वजह से रिटायर्ड आउट हुए थे। फ़खर जमान इनकी जगह पे खेलेंगे जिनका पीएसएल बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं गया था, मतलब आउट ऑफ फॉर्म थे। उस्मान खान को बड़े शौक से लेके आए थे यूएई से पाकिस्तान की टीम में, लेकिन दो मैच गए, दोनों मैच में उस्मान खान टाई टाई फिस, एक भी मैच में इनका भाई साहब का बल्ला ना चला। इरफान खान नियाजी को मौका मिला, इरफान खान ने वो टैलेंट अपना दिखाया, एक मैच में अट्ठारह रन नॉट आउट, पिछले मैच में भी ठीक ठाक पारी खेली बीस बाईस रन की, तो अभी नया लड़का है और मौका मिलेगा तो इंप्रूव कर सकता है। इफ्तिखार चच्चा की बात की तो चच्चा की भी वही कहानी है यार, मतलब पता नहीं क्या समझ में नहीं आता, इनको खिलाते रहते चार पांच मैच में एक आधा मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस आती है, नहीं तो चच्चा फ्लॉप ही रहते हैं। कौन? इफ्तिखार चच्चा। सदाब खान वापसी तगड़ी रही क्योंकि उससे पहले वाले मैच में बल्लेबाजी का नंबर आया नहीं, पिछले मैच में बल्लेबाजी का नंबर आया। सबसे बढ़िया जो बल्लेबाजी करी वो सदाब खान ने करी, और जो पहला मैच था उसमें गेंदबाजी भी सदाब खान ने बहुत अच्छी करी थी। तो मतलब जो काम है सदाब खान का ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देना वो कर रहे हैं। निश्चित तौर पर अगर यहाँ पे इमाद वसीम को भी टीम में लाते हैं तो वो भी बढ़िया फिनिश करने के साथ साथ बढ़िया बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, जो कि लाना चाहिए। अब पता नहीं बाबर आजम क्यों नहीं लाते, मेरे को समझ में नहीं आता, लाना चाहिए। बाकी गेंदबाजी की बात करें, इनकी गेंदबाजी तगड़ी तो दिख रही है क्योंकि शाहीन शाह अफरीदी आप सबको पता है कमाल के गेंदबाज है, जो हमेशा न्यू बॉल से डेथ में बढ़िया गेंदबाजी करके देते हैं और कर भी रहे हैं। नसीम शाह भी जबरदस्त गेंदबाज है जो न्यू बॉल से स्विंग करवाते हैं, कितनी भी सपाट पिच हो किसी गेंदबाज की बॉल स्विंग करे या ना करे, लेकिन नसीम शाह खेलेगा तो उसकी बॉल स्विंग करेगी और डेथ में भी बढ़िया गेंदबाजी कर सकते हैं। सेम कहानी है मोहम्मद आमिर की, एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस के साथ जो स्विंग करवाते हैं डेथ में जबरदस्त गेंदबाजी करते, किफ़ायती रहते हैं, चार ओवर में कभी भी पंद्रह बीस रन से ज़्यादा खाते नहीं है। तो तीनों तेज गेंदबाज जो इनके तीनों तेज गेंदबाज है बढ़िया है। अगर अब्बास अफरीदी को भी खिलाते हैं तो उनको कभी कभी रन पड़ जाता है, लेकिन विकेट टेकर गेंदबाज है, वो विकेट निकाल के लेके जाते हैं, जैसे पिछले मैच में दो तीन विकेट निकाला था। तो तेज गेंदबाजी बढ़िया है। अबरार अहमद काफ़ी कमाल का टी ट्वेंटी का गेंदबाज है, या मतलब गेंदबाज जबरदस्त है, टी ट्वेंटी खिलवा लो, ओडीआई या टेस्ट, हर जगह अबरार अहमद ने बहुत ही जबरदस्त गेंदबाजी करी है और सदाब भी बढ़िया फॉर्म में, इमाद के आने के बाद एक और गेंदबाजी का ऑप्शन बढ़ेगा। तो पाकिस्तान की जो गेंदबाजी है ना हमेशा सॉलिड रहती है, पिछले एक दो सीजन छोड़कर अभी भी बढ़िया दिख रही है। अगर पिछला वर्ल्ड कप हटा दो तो जो ओडीआई का था हमेशा इनकी गेंदबाजी बढ़िया रहती थी, अभी भी वो गेंदबाजी में दमखम दिख रहा है। बल्लेबाजी में भी नाम बड़े बड़े हैं, लेकिन अभी तक वो परफॉर्मेंस निकली नहीं है जैसी परफॉर्मेंस निकलनी चाहिए। बात करें अगर हम यहाँ पे टीम न्यूजीलैंड के, तो भैया इस टीम के साथ पिछला मैच जीता, ज़्यादा ऑप्शन भी नहीं इनके पास, तो कोई चेंज वेंज ना करेंगे, सेम Playing XI के साथ जाएंगे। बल्लेबाजी की बात करें तो टीम सेफर्ट ने पिछले मैच में ठीक ठाक पारी खेली थी, बहुत जबरदस्त तो नहीं खेली थी, ठीक ठाक खेली थी। पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था। टीम सेफर्ट का हमेशा यही होता है, एक आधा मैच में अच्छा खेलेंगे तो एक दो मैच में फ्लॉप भी हो जाते हैं। टीम रॉबिन्सन को मौका मिला ओपनिंग में, पहले मैच में ये भी फ्लॉप हुए थे, दूसरे मैच में बढ़िया पारी खेली थी। अगर इनके डोमेस्टिक के आंकड़े दिखाओ देखोगे टीम रॉबिन्सन के, तो इनकी भी कहानी ऐसी है, एक मैच में चलते हैं तो एक मैच में थोड़ा सा ये भी फ्लॉप रहते हैं। डीन फॉक्सक्रॉफ्ट ने भी ठीक पिछले मैच में ठीक ठाक बल्लेबाजी करी, बहुत तेज नहीं, जैसी जरूरत थी वैसे बल्लेबाजी करी, लेकिन इनकी भी डोमेस्टिक की परफॉर्मेंस वही है, एक मैच में बढ़िया करते, एक मैच में बढ़िया नहीं करते। Mark Chapman one man army की तरह पिछला मैच खेला था, अकेले दम पे मैच जिताया था। और भैया प्लेयर है कमाल का, जब जब इनको ऊपर बल्लेबाजी करने का मौका मिलता है तब तब ये रन बनाते हैं, टीम को मैचेस जिताते हैं। बात प्रॉब्लम यह है कि जब पूरी न्यूजीलैंड की टीम खेलती थी छठवें सातवें नंबर पे बल्लेबाजी करने आते तो वहाँ पे मौका कम मिलता है, लेकिन जब जब मार्क चैपमैन को ऊपर बल्लेबाजी करने का मौका मिलता है बल्लेबाजी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया करते हैं। जिमी निशाम की बात करें तो आप सबको पता कमाल के ऑलराउंडर है, जो बढ़िया बीस पच्चीस रन की पारी खेल के फिनिश कर जाते हैं और साथ में एक आधा दो ओवर डाल के अपनी गेंदबाजी को बैलेंस देते हैं। हालांकि पहले मैच में ज़्यादा कुछ ना कर पाए, दूसरे मैच में बल्लेबाजी इनकी आई नहीं और गेंदबाजी अच्छी थी दूसरे मैच में, तो ज़्यादा गेंदबाजी का मौका भी ना मिला। माइकल ब्रेसवेल की बात करें जो कप्तानी कर रहे हैं, दोनों मैचों में गेंदबाजी करी, एक एक विकेट चटकाए, मतलब बढ़िया ऑलराउंडर है, गेंदबाजी बढ़िया करने के साथ साथ बढ़िया बल्लेबाजी कर सकते हैं। हालांकि पहले मैच में ये भी फ्लॉप रहे, दूसरे मैच में इनकी भी बल्लेबाजी ना आई, किसकी, माइकल ब्रेसवेल की, लेकिन ऑलराउंडर कमाल का है, जब खेलते थे काफी बढ़िया लय में खेलते थे। कैल मैकचुनी की बात करें तो डोमेस्टिक में जो इनकी गेंदबाजी थी काफी बढ़िया चली थी, जो थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। हालांकि बल्लेबाजी साइड में हटा दो, डोमेस्टिक में बहुत अच्छी गेंदबाजी करी थी, लेकिन इन दोनों मैचों में बढ़िया गेंदबाजी कोल मैकची न कर पाए। जैकरी फॉलकेस को पिछले मैच में खिलाया गया, जो जैकरी फॉलकेस की भी जो गेंदबाजी उतनी ज्यादा अच्छी ना चली, क्योंकि इनकी डोमेस्टिक में भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं थी। किसकी, जैकरी फॉलकेस की। आयुष सोढ़ी की बात करें तो काफी ज्यादा एक्सपीरियंस गेंदबाज है और इनकी गेंदबाजी हमेशा बढ़िया रहती है, कितना भी सपाट पिच हो कैसा भी हो। जैसे जो रावलपिंडी पे मैच खेला गया, यहाँ पे ज्यादा स्पिनर्स को हेल्पफुल ना करता, लेकिन आयुष सोढ़ी फिर भी दोनों मैचों में बढ़िया गेंदबाजी करे, किफायती रहे, विकेट चटकाए। जैकब डफी की बात करें तो जैकब डफी भी काफी ज्यादा बढ़िया गेंदबाज है, जब बड़ी टीम खेलती तब भी इनको मौका मिलता है। हालांकि मौके को उतना ज्यादा फायदा ना उठा पाए, क्योंकि दो मैचों में पहले मैच में ज्यादा स्कोर थे ना तो ज्यादा कुछ कह नहीं सकते, दूसरे मैच में बढ़िया गेंदबाजी की। तो, तो जो जैकब डफी हैं ये भी ठीक ठाक गेंदबाज है। विलियम और की बात करें तो जो सुपर स्मैश खेला गया था ना, उसमें जबरदस्त इन्होंने गेंदबाजी करी थी, किसने, विलियम और रोक ने। आ, लेकिन पिछले मैच में मौका मिला उतनी अच्छी गेंदबाजी ना कर पाए। तो अगर हम यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम की बात करें तो टैलेंटेड खिलाड़ी है, कुछ एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, बहुत ज़्यादा खराब टीम नहीं है। अगर खराब टीम होती तो पिछला मैच ना जीतते। हालांकि जो पाकिस्तान की टीम है ये ज़बरदस्त है, अपनी फुल टीम के साथ लगभग खेल रही है एंड होम ग्राउंड है, तो निश्चित तौर पर पाकिस्तान की टीम मजबूत तो दिखेगी ही। अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच के बिहाफ पे कंपेरिजन करें तो पाकिस्तान ने अपने आखिरी के छः मैच में दो मैच जीता, चार मैच हारे, मतलब बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं है। और ये छह मैच न्यूजीलैंड से ही खेला, किसी अदर टीम से नहीं खेला। बात करें अगर हम यहाँ पे न्यूजीलैंड की तो आखिरी के छह मैच में एक जीता, पांच हारा। इनकी जो दुर्दशा है वो थोड़ा सा और खराब है। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 167, एक सौ सड़सठ, टी ट्वेंटी में एक सौ सड़सठ का बल्लेबाजी एवरेज खराब होता है, यानी इनकी बल्लेबाजी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं चल रही है। पाकिस्तान की बात करें तो जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 180, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी के आज के टाइम पे जो बल्लेबाजी एवरेज होता है ना, हम इसको बहुत ज्यादा जबरदस्त कहेंगे ना बहुत खराब कहेंगे, थोड़ा सा मीडियम है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो 8.58, 8.58 जो गेंदबाजी एवरेज होता है ना ये बढ़िया होता है, यानी पाकिस्तान की गेंदबाजी बढ़िया चली, लेकिन जो बल्लेबाजी है वो उतनी ज्यादा बढ़िया परफॉर्म ना कर पा रही, तभी आखिरी के छह मैच में बस दो जीता चार हारे। न्यूजीलैंड की बात करें तो जो इनकी गेंदबाजी एवरेज है 8.49, 8.49 गेंदबाजी एवरेज काफी ज्यादा बढ़िया होता है, जो न्यूजीलैंड की गेंदबाजी है काफी ज्यादा बढ़िया चल रही है, लेकिन बल्लेबाजी एवरेज काफी ज्यादा खराब है, तभी आखिरी के छह मैच में बस एक जीता पांच हारे। तो रिजल्ट में बिल्कुल थोड़ा सा लिटिल बिट पाकिस्तान आगे है। बल्लेबाजी एवरेज में काफी बढ़िया पाकिस्तान का एवरेज दिख रहा है अकॉर्डिंग न्यूजीलैंड, लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो दोनों टीमों का जो गेंदबाजी एवरेज है बिल्कुल एक जैसा ही नजर आ रहा है। तो भैया आज के मैच में क्या होगा, कौन सी टीम है जो मैच उड़ा के ले जाएगी, जीतेगी, चलो मैं आपको अभी बता देता हूं। लेकिन अभी तक भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लो ना यार, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए मेहनत करता हूं तो थोड़ा सा सपोर्ट तो बनता है ना। अपना फर्ज निभाएं, भाई का चैनल सब्सक्राइब कर लो और साथ में वीडियो को लाइक भी कर दो। तो सारी एनालिसिस करने के बाद ये जो मैच है ना वो 65 एंड 35 का, 65 टीम पाकिस्तान, 35 टीम न्यूजीलैंड। और दोस्तों मुझे भी ऐसा लगता है जो आज का मैच है ना टीम पाकिस्तान अपने नाम पे कर सकता है। बाकी मेरा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि जो मेरी टेलीग्राम पे अपडेट होती है ना काफ़ी खतरनाक होती है। जिस टीम को मैं बोलता हूँ मैच जीतेगी वो टीम आती है, मैच जीत के चली जाती है। जिस ओवर में बोलता हूँ विकेट जाएगा उसी ओवर में विकेट जाता है। पाँच दस पंद्रह ओवर में जितने रन बोलता हूँ उतने ही रन बनते। तो भैया इतनी अच्छी अपडेट कहीं आपको और ना मिलेगी। अगर आपको यकीन नहीं है अभी डिस्क्रिप्शन में चले जाओ, वहाँ पर लिंक मिल जाएगी। जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहाँ पर भी टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी। AFSHA Production HOUSE के नाम पर भाई का टेलीग्राम है, एक बार ज्वाइन करो। जो आज का मैच है पाकिस्तान वर्सेज न्यूजीलैंड, इस मैच को ना मेरी अपडेट जाके चेक करना कि जिस टीम को मैंने बोला उस टीम मैच जीती कि नहीं जीती, पाँच दस पंद्रह ओवर में जितने रन बोले उतने रन बने कि ना बने, जिस ओवर में बोला विकेट जाएगा उस ओवर में विकेट गया कि ना गया। अगर अपडेट बिल्कुल एक्यूरेट होती है, ज़बरदस्त होती है तो टेलीग्राम पे बन जाना, टिक जाना। अगर एक्यूरेट नहीं होती तो आ जाना वापस, जाने आने का कोई पैसा थोड़ी ना लगता है। लेकिन एक बार भाई का काम चेक जरूर करें। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.